दोस्तों, अगर आप भी पक चुके हो ये बार बार सेट कर करके is this video made for kids yes it is made for kid no it is not made for kids तो मैं आपको आज इसका एक परमानेंट सॉल्यूशन देने वाला हूँ। उसके लिए आपको गूगल क्रोम में जाना है, फिर आपको studio dot YouTube dot com खोल लेना है, फिर अपना चैनल वगैरह ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको ये सेटिंग मिलेगी चैनल के अंदर जाके, एडवांस सेटिंग में आपको घुसना है। उसके बाद यहाँ ऑडियंस आप परमानेंटली सेट कर सकते हो, आपको बार बार वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आपने बाय एनी चांस पहले से सेट कर रखा है this channel is made for kids, तो आप यहाँ से हटा सकते हो। आप थर्ड ऑप्शन चूज़ कर लेना, I want to review this setting for every video, तो ये ज़्यादा बेटर रहता है। देखो, अगर आपका चैनल एडल्ट कंटेंट वाला है तो, तो आप no it is not made for kids कर दो, ठीक है, ताकि ये एटीन प्लस लोगों को ही दिखे। बट अगर आपका चैनल ऐसा है, कोई आप गेम अपलोड कर रहे हो, वो बच्चे भी देख सकते हैं, बूढ़े भी देख सकते हैं, जवान भी देख सकते हैं, तो आप थर्ड सेटिंग, ठीक है, क्योंकि इसके पीछे रीज़न ये है कि आपके व्यूज़ ज़्यादा आएंगे, ठीक है। अगर आप मेड फॉर किड्स सेट करके रखते हो तो यूथ आपकी वीडियोस नहीं देख पाएंगे, इससे आपके सब्सक्राइबर ना बढ़ेंगे, ना ही आपको व्यूज़ मिलेंगे। तो करना क्या है, यहाँ पे क्लिक करो चैनल्स में, उसके बाद एडवांस सेटिंग में जाना, उसके बाद अपनी ऑडियंस को आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। Do you want to set your channel as made for kids? नहीं, मुझे मेड फॉर किड्स चैनल नहीं चाहिए, मुझे दोनों चाहिए जिसमें बच्चे भी देख सकें, बूढ़े भी देख सकें, जवान भी देख सकें। तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है थर्ड वाला। जैसा कि मैंने आपको पहले कहा, अगर बच्चे देखते हैं तो बच्चों के लिए सेट करो, अगर जवान देखते हैं तो जवान के लिए। लेकिन अगर आपके वीडियो दोनों देख सकते हैं तो थर्ड ऑप्शन चूज़ करना, ठीक है, और सेव कर देना। तो इस तरीके से जो है आपके व्यूज़ बढ़ेंगे, लाइक्स, सब्सक्राइबर्स, सब कुछ आपका धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो that's it for this video, bye.